नाम है वास्तविक कानून जिसे के एक सड़क पर खून है तारीख तपता जून है एक उंगली है पड़ी और उस पे जो नाखून है नाखून पर है एक निशाँ अब कौन होगा हुक्मरा जब चुन रहीं थी उंगलियां ये उंगली भी तप थी वहाँ फिर क्यूं पड़ यह खून में जिसमिस का है कहां मर गया कि था ही ना कौन थे वो लोग जिनके हाथ में थी लाठियां कोई अफसर था पुलिस का कोई अफसर था पुलिस का न्यायधी शाय थे क्या कौन करता था वकालत फैसला किसने दिया या कोई धर्मात मा था धर्म के रक्षक थे क्या धर् आदमी छोटे हैं साहिब हमका पढ़ते बीच में हम बचाने भी गए थे तीन पढ़ गया खींच के मोटर साइकल लाए थे गूट पे करदी खड़ी आठ दस लॉड़े लपाड़े लाठिया इत्ती बड़ी गाली दे के नाम पूछा पेट में गूसा दिया अधमरा वो गिर आखरी था बार जिसका उनका वो सरदार था उसने ही सबको बताया जो मरा घदार था हक नहीं इनको हमारे देश के एक वोट पर दीमकों को ना रखो गर जूतियों की नोक पर सरपये चड़ जाएंगे ये कई गुना बढ़ जाएंगे हुकमरा होगा इनी का आग मूतेंगे सभी पैर के नीचे कुछल दो जीत होगी धर्म की हम तो खोड डर गयते साहिब खौफ उनको था नहीं किस नसल के लोग थे वो कुछ समझ आया नहीं ना कोई इंसान उनमें ना कोई था आदमी साथ मिलकर शेर बन गए गीदरों की भीड थी नोच खाने की तलब थी जानव एक कानून है अरे हमस का है पूछते हो क्यों शलक पर खून है पूचो इस उनमली कि यहां गटना घटी जपने क्या किया था जिसम से क्यों कटी कि मैं तो समझा मर चुकी है उनली में पर जान थी स्याही उनकून पर जो देश एक तर नचाहिए वोट था दे तो दिया बोली आप क्या चाहिए वोट था दे तो दिया जी रहे थे कैद में मौत दे दी शुक्रिया ना खून पे जमहूरियत है जम गया है खून भी अरे आप ही तो हो अदालत आप हो कानून भी आप से कैसी शिकायत आप तो है नीद में आप जैसे सौ खड़े थे जाहिलों की दे दे गवाही आपको मैं खुशी से मान लूँगा भीड के इनसाफ को कीजिए इस पर बहस पैनलों में बैठ कर क्या हुआ मोहन का वादा है कहां बेट कर सब बराबर है अगर तो बस मुझे ही क्यों चुना तुम बताओ कौन देगा घर को मेरे रोटिया असलियत से बेख खबर हो शहरी हो दिल्ली से हो एक हिदायत दे रहा हूं सोच कर बोला करो तुम सवालों से भरे हो क्या तुम्हें मालूम है भीड से कुछ पूछना भी जानलेवा जुर्म है तफ्तीश करने आए हो खुल के कर लो शौक से फर्क पढ़ता ही कहा है एक दो की मौत से चार दि दिन भूल के सब काम पे लग जाएंगे काम से ही काम रखना काम से ही काम रखना हां मगर ये याद रखना कोई पूछे कौन थे बस तुम्हें इतना है कहना भीड थी कुछ लोग थे फिर भी गर कोई जित पकड़ ले क्या हुआ किस ने किया सोच के उंगली उठाना कट रह होते हैं शुक्राइब क्या बात है नफीन ये बहुत सख्त सवाल कड़ी सवाल आपने इसमें उठाए हैं और आई आई टी में पढ़ते पढ़ते जब आप अपने आपकी तमाम तरह की वैस्त तताए होंगी